हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम एवरेज में जो degree या celsius वाले questions पूछे जाते हैं उन सभी को सोल्व करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आप लास्ट तक बने रहना ताकि आपके सारे डाउट अच्छे से क्लियर हो जाएं। तो चलिए फ्रेंड्स हम अपना फर्स्ट question स्टार्ट करते हैं। एक क्रिकेटर जिसका गेंदबाजी औसत कितना है 14.4, जब वह अपने आखिरी मैच में 84 रन देकर एक्स विकेट लेता है तो उसका गेंदबाजी औसत 0.4 से सुधर जाता है। उसके द्वारा दिए गए कुल रन में ज्ञात करने हैं। यदि अंतिम मैच से पहले उसने 35 विकेट लिए थे तो अंतिम मैच में उसने कितने विकेट लिए थे? 35, और इसका एवरेज कितना दे रखा है हमें 14.4, और जो आखिरी मैच था उसमें उसने 84 रन बनाए थे। सिर्फ हमें यही सोल्व करना है और हमारा आंसर आ जाएगा। अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करती हूँ तो कितना आएगा हमारा 504 प्लस 84 और ये हो जाएगा हमारा 588। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट question लेते हैं। यदि सप्ताह के पहले 4 दिनों का एवरेज तापमान कितना है 39 degree celsius और सप्ताह का औसत तापमान कितना है 40 degree celsius, तो सप्ताह के अंतिम 3 दिनों का औसत तापमान हमें निकालना है। ये वाला हमें निकालना है। ये इसे कंपेयर करते हैं तो ये कितना कम है इससे 1 degree celsius, और ये कितना है 4 यूनिट, तो इसको भी हम 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा 4। अगर ये इससे 4 ज़्यादा है तो ये इससे कितना कम होगा 4, और इसको हम 3 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा 1.3। अब इसमें हम क्या करेंगे 40 में इसको ऐड कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 41.3 degree celsius. Option C हमारा करेक्ट हो जाएगा। अपना नेक्स्ट question लेते हैं। सोमवार से बुधवार का औसत तापमान कितना है 37 degree celsius और मंगलवार से गुरुवार का तापमान कितना है 34 degree celsius. और हमें रेशो दे रखा है गुरुवार और सोमवार का फोर रेशो फाइव। हमें निकालना है गुरुवार का तापमान कितना था। हमें दे रखा है मंडे से वेडनेसडे तक 37 degree celsius तापमान, और ये दे रखा है ट्यूसडे से फ्राइडे तक 34 degree. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
अगर इसको हम माइनस करते हैं तो हमारा कितना आएगा? थ्री। तो हमारे पास ये वाला तापमान बचेगा और ये वाला बचेगा और ये दो हमारे कैंसिल हो जाएँगे। तो मंडे फ्राइडे का हमारा बचा कितना? तीन। और ये इसमें कितने डे थे? तीन। तो इसको भी हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, कितना आएगा? नाइन। अब हमारा एक रेशो किसके इक्वल आएगा? नाइन के। और हमें रेशो कितना दे रखा है? फोर रेशो फाइव। इसको भी हम नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे और इसको भी, तो ये कितना आ जाएगा? थर्टी सिक्स और ये कितना? फोर्टी फाइव। अगर आपसे फ्राइडे का पूछेगा तो थर्टी सिक्स आएगा, अगर मंडे का पूछेगा तो फोर्टी फाइव आएगा। हमसे क्या पूछा गया है? फ्राइडे का, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब अपना नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। महीने के पहले चार दिनों में एक शहर का तापमान कितना है? 58 degree celsius. और दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें दिन का तापमान का एवरेज कितना है? 60 degree celsius. अगर पहले और पांचवें दिन का तापमान का हमें रेशो दे रखा है seven point eight, seven ratio eight, तो हमें पांचवें दिन का तापमान बताना है क्या होगा। इसको हम पहले वाले क्वेश्चन की तरह ही करेंगे। फर्स्ट डे, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। इस, इसका हमें कितना दे रखा है तापमान? 58। और सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ का कितना दे रखा है? 60। अब ये वाले डे हमारे कैंसिल हो जाएँगे तो बचेगा हमारे पास फिफ्थ और फर्स्ट। तो कितना आ जाएगा इसका? अगर इसमें माइनस करेंगे तो हमारा कितना आएगा? टू। और ये कितना डे थे? फोर। इसको फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट। अब हमें रेशो कितना दे रखा है? सेवन रेशो एट। तो इसको हम एट से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको भी एट से ही करेंगे, कितना आ जाएगा? फिफ्टी सिक्स और ये सिक्सटी फोर। और हमसे पूछा है पाँचवें दिन का, ये हमारा पाँचवें दिन का है और ये फर्स्ट का है, तो हमारा आंसर हो जाएगा सिक्सटी फोर। ये हमारा ऑप्शन बी में है, तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब अपना नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। एक क्रिकेट खिलाड़ी का गेंदबाजी औसत कितना है? 21.5। अंतिम मैच में उसने 75 रन दिए और 5 विकेट लिए। उसके गेंदबाजी में कितने का सुधार आता है? 2.5 का। उसके द्वारा लिए गए विकेटों के में संख्या बतानी है। तो इस क्वेश्चन को हम एलिगेशन से करने वाले हैं। पहले वाला एवरेज था हमारा एक्स, और दूसरे वाला क्या हो जाएगा हमारा, इसने फाइव विकेट दिए हैं, ये कितना हो जाएगा सेवेंटी फाइव बाई फाइव, यहाँ से कितना आ जाएगा हमारा फिफ्टीन। इसमें कितना सुधार हुआ है टू पॉइंट फाइव का, इसमें से हम टू पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा नाइनटीन पॉइंट जीरो, ये हो जाएगा हमारा टू और ये हो जाएगा टू पॉइंट फाइव और ये फोर, ये इसका कितना गुना है दो, तो ये भी हमारा दो गुना हो जाएगा, तो आंसर कितना आ जाएगा four into two equal to eight, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। एक क्रिकेट खिलाड़ी का गेंदबाजी औसत कितना है बारह पॉइंट चार और अंतिम मैच में उसने छब्बीस रन दिए और पाँच विकेट लिए। उसके गेंदबाजी में कितना सुधार हुआ जीरो पॉइंट दो का, तो अंतिम मैच से पहले उसके द्वारा लिए गए विकेटों की संख्या में बतानी है। तो ऐसे ही ये पहले की तरह सेम क्वेश्चन है, इसको आप खुद ट्राई करना और मुझे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, एक क्रिकेट खिलाड़ी का कुछ पारियों का औसत कितना है एक्स और उसके एक पारी के अधिकतम तथा न्यूनतम अंकों रनों का अंतर कितना है हंड्रेड। यदि दोनों पारियों को हम हटा दें तो शेष चालीस पारियों के रनों का औसत दो कम हो जाता है। उसके द्वारा एक पारी में बनाए गए अधिकतम रन कितने हैं वन ट्वेंटी, तो उसकी शेष पारियों में कितने रन बने उनका हमें औसत बताना है। इसमें हमें दे रखा है मैक्सिमम और मिनिमम का डिफरेंस कितना दे रखा है हमें हंड्रेड, और मैक्सिमम रन दे रखे हैं हमारे पास वन ट्वेंटी, तो हमारे पास मिनिमम रन कितने आ जाएंगे ट्वेंटी। अब हमें इसमें शेष पारी दे रखी है कितनी फोर्टी, और ये क्या था इसका, ये टू शेष का एवरेज कम हो जाता है। अगर मैं इसका एवरेज वन एक्स मान लूँ तो ये एवरेज हो जाएगा हमारे पास एक्स माइनस टू, ये हमारी फोर्टी है तो ये हमारी फोर्टी टू हो जाएंगी। इन दोनों का डिफरेंस क्या होगा हमारे पास फोर्टी टू एक्स माइनस के फोर्टी एक्स प्लस एट्टी, ये किसके इक्वल हो जाएगा मैक्सिमम प्लस मिनिमम पारी के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ से हम इसको सोल्व करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, ये कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी, तो टू एक्स इक्वल हो जाएगा हमारे पास सिक्सटी के, और एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास थर्टी, तो थर्टी हमारा आंसर हो जाएगा। बाकी के क्वेश्चन हम अपने नेक्स्ट क्लास में करेंगे। अगर आप मेरी वीडियो।